मैंने आज कराए कैट आई नेल एक्सटेंशन और मेरी बहन ने कराए मरमेड नेल एक्सटेंशन अब आप बोलोगे, ये क्या बला है भाई? और आखिर क्यों मुझे अपने फ्रेश नेल एक्सटेंशंस को कटवाना पड़ा? तो भाई मैं आ चुकी हूँ नेल एक्सटेंशन कराने और पहले मेरी इंस्पिरेशन थी कुछ ऐसी, लेकिन जब मैंने अपनी इंस्पिरेशन नेल आर्टिस्ट को दिखाई तो उन्होंने बोला कि ये तो फ़िलहाल पॉसिबल नहीं है। उन्होंने मुझे थोड़े बहुत ऑप्शन भी दिए, लेकिन वो नहीं हो पाया। फिर मेरी बहन ने भी एक इंस्पिरेशन निकाली हुई थी कि उसको कुछ वैसा कराना है और यहाँ पर मेरा चल रहा है पेडिक्योर तो पहले यहाँ पर नेल पेंट हटेगी, उसके बाद में दूसरी लगेगी पैरों पर। तब तक मैंने सोचा कि क्यों ना मैं कुछ डिसाइड कर लूँ। अब ये वाले के लिए तो मना हो ही चुका है तो फिर कुछ और देखना पड़ेगा। दोस्तों, नेल एक्सटेंशन कराना प्रॉब्लम नहीं है, सबसे बड़ी प्रॉब्लम है क्या करवाना है ये। अब जैसे मैं पैरों में इतनी कंफ्यूज थी कि व्हाइट नेल पेंट लगवाऊँ या रेड लगवाऊँ। व्हाइट मुझे अच्छी तो लग रही थी, पर पता नहीं वो मज़ा नहीं आया, क्योंकि मैं बीच पे जाने वाली हूँ तो ये गंदी भी बहुत आसानी से हो जाएगी, तो फिर मैंने वापस से रेड ही करवा ली। और यहाँ पर साइड बाय साइड मेरी बहन के नेल्स भी फाइल होना चालू हो गए हैं और इसकी जो इंस्पिरेशन है पर्पल एंड पिंक कलर की, वो बड़ी ही प्यारी है। बस इसको जैसा चाहिए वैसा मिल जाए। यहाँ पर इसकी नेल्स के ना जो एक्सटेंशन है वो लगाए जा रहे हैं। वैसे ही हमेशा नेल एक्सटेंशन मेरे से ज़्यादा लंबे करवाती है और मेरा फेस इसलिए ऐसा है क्योंकि अभी अभी मेरे पैरों पर थोड़ी मसाज हुई थी तो मैं एकदम रिलैक्स वाले मोड में आ गई थी। यहाँ पर इसकी फाइलिंग चल रही है और अब दोस्तों मेरी भी नेल एक्सटेंशन की जो प्रोसेस है वो स्टार्ट हो चुकी है। मेरे नेल्स पे पहले इन्होंने जो ऑलरेडी नेल पेंट लगी हुई थी वो हटाई, उसके बाद थोड़ी बहुत फाइलिंग हुई और देखते ही देखते मेरे नेल्स पर भी लग चुके हैं ये एक्सटेंशन और इनकी लेंथ मैं कम करा रही हूँ क्योंकि मुझसे ना ज़्यादा लेंथ बर्दाश्त होती नहीं है, मैं ना परेशान हो जाती हूँ, तो इसके लिए मैं हमेशा लेंथ कम रखती हूँ। और अब तो ट्रैवल भी करना है भाई। यहाँ पर मेरी बहन के देखो आप कितने लंबे नेल्स इसने रखवाए, ऊपर से इनको एकदम पॉइंटेड और करवा लिया है कि किसी को मारे तो उसको बहुत ही अच्छे से लगे। नेल आर्ट असली नाखून पर करने से पहले एक डमी नेल पर किया जाता है। तो अभी ये वाली जो इंस्पिरेशन है मेरी बहन की, उसको भैया एक नेल पर करके दिखाएंगे और अगर इसको वो पसंद आएगा तो फिर इसे हम लोग कैरी फॉरवर्ड करेंगे। पहले तो पर्पल का शेड डिसाइड हो रहा था, भाई ये जो ब्लश नेल्स है ना इनको करना इतना डिफिकल्ट था, मुझे नहीं पता था। तो यहाँ पर बहुत कोशिश की जा रही है कि बिल्कुल वैसा लुक आ जाए, बट नहीं आ पाया। तो अब मेरी बहन को भी चेंज करना पड़ेगा। यहाँ पर जितनी भी टेक्निक हो सकती थी वो सब करके देख ली, लेकिन दोस्तों जो हमें चाहिए था ना लुक, वो लुक नहीं आ पाया। एंड एंड में फिर मेरी बहन ने डिसाइड किया कि चलो कोई बात नहीं, अब इसको चेंज ही करके देखते हैं। एक लास्ट इन्होंने और हमसे बोला कि मैं कोशिश करके देखता हूँ, जो इन्होंने you know एक स्पॉन्ज से कुछ तो इसको देने की कोशिश की लुक, बट वो लुक आया नहीं। एंड यहाँ पर मैंने डिसाइड किया कि मैं करवा रही हूँ आज येलो, बटर येलो नेल्स। लेकिन दोस्तों देखना आप, ये जो मेरे नेल्स का ग्राफ है ना कैसे नीचे ही जाता जाएगा। मेरे नेल्स की फाइलिंग बहुत अच्छी हुई, मेरे नेल्स पे जो मुझे कलर चाहिए था वो मुझे परफेक्ट मिल गया, लेकिन यहाँ पर जो मेरे नेल्स हैं वो हो तो जाएंगे, आप देखना मतलब बिल्कुल प्रॉपर अच्छे नेल्स हो जाएंगे, लेकिन उनके अंदर होगी एक बहुत ही बड़ी कमी, जिसकी वजह से मैं अपने पूरे नेल्स करवाने के बाद ये पूरे नेल्स हटवाऊंगी एंड फिर दूसरे करवाऊंगी। पता है मेरे को इतना ज़्यादा मन था ये बटर येलो नेल्स का, पूछो ही मत। और जहाँ मैं जा रही हूँ ना वहाँ के लिए yellow colour is like so good, it's very vacation colour. लेकिन भाई मेरे साथ जो इतना बुरा हुआ, इसके ऊपर मैंने ना क्रोम भी लगवाया था जैसा मुझे चाहिए था, और मतलब बिल्कुल ये लग वैसे ही रहे थे जैसे मुझे चाहिए थे। लेकिन जब मैंने इनको मतलब ये ख़त्म होने के बाद पास से देखा तब मुझे रियलाइज़ हुआ कि जो मेरे नेल्स हैं वो बहुत ज़्यादा मोटे लग रहे हैं, बहुत ज़्यादा अनइवन लग रहे हैं और उसमें किसी की गलती नहीं है। बेसिकली जो नेल पेंट लगी थी ना, वो बहुत ज़्यादा थिक थी और उसी थिकनेस की वजह से मेरे वो नेल्स अच्छे से नहीं बैठे। यहाँ पर मेरी बहन के इतने सुंदर मर्मेड नेल्स हो चुके हैं भाई, इसको देख के मुझे बड़ा बुरा लग रहा है खुद के लिए। और अब मेरे को वो नेल्स चेंज करवाने पड़ेंगे। हम लोग रिकॉर्ड भी नहीं कर पाए। जब मुझे ये चीज़ रियलाइज़ हुई कि मेरे नेल्स कितने बुरे लग रहे हैं, सीधा मैंने रिकॉर्ड किया जहाँ से ये मेरे नेल्स निकल रहे हैं। मतलब इतनी हमने मेहनत की, इतनी देर में, मतलब दो घंटे से यहाँ बैठी हुई नेल्स को लेकर, अब मुझे वो दो घंटे की मेहनत पूरी ख़राब करवानी पड़ेगी क्योंकि नेल्स की शेप बहुत बुरी आई है। एंड इसका सिर्फ और सिर्फ कारण है thickness of the nail paint. पर अब क्या कर सकते हैं दोस्तों, मतलब मैं इतनी परेशान हो चुकी थी। एक तो यार नेल पेंट लगवाना और ये नेल एक्सटेंशन करवाना इतनी ज़्यादा ये मतलब पेशेंस वाली प्रोसेस है। ऊपर से जब आपको कोई ये बोल दे कि आपको हटा के दोबारा करवाना है, मेरी लिटरली ऐसे रोने वाली हालत थी। मैं ऐसे बोल रही थी मुझे घर जाना है प्लीज़ जो भी आप कर दो। लेकिन वो काफ़ी कोऑपरेटिव थे, उन्होंने मेरे नेल्स पे से वापस से वो हटाया एंड दोबारा से किया। पर यार आप कर भी क्या सकते हैं, मतलब आप इतनी पेशेंस से बैठो और फिर आप करवाओ और फिर हो भी ना अच्छा तो अच्छा नहीं लगता ना। फिर मैंने करवाए, आपको पता है क्या, कैट आई नेल्स। अब आप बोलोगी कैट आई नेल्स क्या होते हैं, अभी पता चल जाएगा भाई। इनके लिए ना एक अलग से टूल आता है जिसमें ना आपके नेल्स में एक लाइन बनती है और वो लाइन किसी की नहीं बल्कि ग्लिटर की होती है। एंड अगर मुझे बात पहले पता होती ना कि यहाँ पे कैट आई नेल्स होते हैं तो मैं पहले ही करवा लेती यार, मैं येलो वाले भी क्यों करवाती। खैर वो तो मुझे करवाने ही थे, बट कोई बात नहीं। अब यहाँ पर अभी आपको ये बहुत बेसिक लग रहा होगा, लेकिन जैसे इस पे टूल लगता है वैसे इसके अंदर एक ब्यूटीफुल सी ग्लिटर लाइन आ जाती है कुछ इस तरीके से। I mean it's so nice. अभी तो मेरा मुंह सड़ा हुआ है क्योंकि मतलब मेरे येलो वाले नेल्स खराब हो गए, लेकिन ये जेन्युइनली बहुत अच्छे लग रहे थे एंड अभी मैं काफ़ी हद तक ठीक हूँ। और लास्ट में मेरे नेल्स है कुछ ऐसे और मेरी बहन के हैं कुछ ऐसे। आपको किसके ज़्यादा अच्छा लगे कॉमेंट करके बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।